है। आइए सीधे अपनी डिबेट शुरू करते हैं। मैं स्वागत करना चाहता हूं सारे हमारे मेहमानों का। विनोद अग्निहोत्री, आप कंसल्टिंग एडिटर हैं अमर उजाला के। PKD Nambiar Political Analyst हैं, सरकार की तरफ रुझान रहता है। रागिनी नायक प्रवक्ता हैं कांग्रेस पार्टी की। ललिता कुमारमंगलम नेता हैं बीजेपी की, former chairperson National Commission for Women. आप सब लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद।
दलों को बुला करके इन, इन, इन मुद्दों पर बात बात करनी चाहिए।
ठीक है, PKD Nambiar, अब मैं आपके पास आना चाहता हूं। नाम्बियार जी, अग्निहोत्री जी का यह कहना है कि जरा कंसल्टेशन करके आप शब्दों के भाव पर जाएं, आ, ना कि एकदम लिटरल शब्द उठा लें, क्योंकि कई बार शब्द सही बात कहने के लिए भी कहा जा सकता है। अब अगर किसी को आप भ्रष्ट बताना चाहें या कोई करप्शन के एक्टिविटी के बारे में आप उल्लेख करना चाहें, अब आप वो शब्द ही नहीं इस्तेमाल कर सकते।
आई थिंक मैं uh, विनोद जी मेरा
एक एक गेम था, पता नहीं आपने खेला होगा या नहीं, उसका नाम था टेबू। टेबू गेम में यह होता है कि एक वर्ड आपको दे दिया जाता है, उस वर्ड और उसके आसपास के पांच वर्ड को छोड़ के आपको दूसरी टीम को गेस करवाना है कि आप आपको कौन सा वर्ड मिला है। तो ये तो मुझे लग रहा है कुछ वैसा, इसमें तो कुछ दो चार ही सांसद होंगे जो अव्वल आएंगे। जैसे मेरी नजर में तो शशि थरूर आ रहे हैं, वो पूरी एकदम डिक्शनरी खोल देंगे अपनी।
नहीं, मैं, मैं बिल्कुल, मैं सबसे पहले संकेत जी, ये विनोद जी से पूरी तरह सहमत हूं।
हाँ।
सी देखो, इसमें राजनीति से ज्यादा बढ़कर पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी के अंदर डिबेट एंड डिस्कशंस का मर्यादा उठना चाहिए, क्योंकि हम जनप्रतिनिधि को देश के अंदर एक रोल मॉडल की तरह देखते हैं। 24 घंटे दिखाने वाला लाइव टेलीविजन के ऊपर आजकल पार्लियामेंट्री डिबेट चलता है। तो मैं और मेरे बच्चे, या आजकल एक और चीज, इवन रागिनी जी हो या सब लोगों को ये सोचना चाहिए कि जो यंग जनरेशन है, यंग जनरेशन आजकल हमारा पॉलिटिक्स के अंदर उतरने में बहुत बड़ा झिझकते हैं, क्योंकि उनको ऐसा लगता है कि जो पार्लियामेंट, पार्लियामेंट में बैठा हुआ है, जो स्टेट असेंबली में बैठा हुआ है, वो लोग अनपढ़ है, वो पढ़ा लिखा नहीं है, गुंडा है, और उनके बारे में जो छवि है बहुत अच्छा नहीं है। तो मैं ये समझता हूं कि लैंग्वेज के ऊपर, कुछ शब्दों के ऊपर जरूर पाबंदी होना चाहिए पार्लियामेंट में, असेंबली में। लेकिन जिस तरह का जितना बड़ा लंबा लिस्ट दिया हुआ है, ये मैं समझता हूं कि ये थोड़ा ज्यादा अधिक है। इतना ज्यादा कंट्रोल करने से क्या है कि जैसे कहा कि भाषा सिर्फ एक वर्ड के ऊपर सीमित नहीं रहता, उसका जो भाव के साथ साथ उसकी जो जो पूरी तरह से जो, जो इंटेंशन है वो प्रकट तभी होता है। तो मेरे हिसाब से ये बिल्कुल सही है कि जो बहुत राज्यसभा और लोकसभा का चेयरमैन और स्पीकर को सारा लोगों को बुलाना चाहिए।
नहीं, जैसे कि मैं आपसे नाम्बियार जी, जैसे मैं आपसे एक सवाल पूछूं तो ये नियम तो खैर जैसे ललिता जी अभी थोड़ी देर पहले बता रही थी, ये सब पर लागू है, तो ये भारतीय जनता पार्टी के सांसदों पर भी लागू होगा।
इसमें राजनीतिकरण जी बिल्कुल, ये तो सिर्फ बीजेपी वालों के लिए भी है।
एक सेकेंड, तो फिर ऐसे में आंदोलनजीवी और पाराजीवी जैसे शब्दों का प्रयोग भी गलत होना चाहिए। ये भी तो थोड़ा अमर्यादित है ना, ये भी तो भाषा के गिरते हुए स्तर को दिखाता है।
मैं तो कह रहा हूं संकेत जी, मैं एक और बात कहूं, ये सिर्फ अभी तो हम पार्लियामेंट में आया हुआ है, इसकी वजह से इसके ऊपर चर्चा हो रहा है।
हम्म।
आपको पता है, मैं एक लिस्ट देख रहा था, छत्तीसगढ़ और राजस्थान, ये खास करके रागिनी जी के लिए आप एक बार देख लेना, लगभग जो ये नया लिस्ट निकाला है पार्लियामेंट में, वो जो लिस्ट जो पाबंदी उधर राजस्थान और छत्तीसगढ़ में बैंड है।
हाँ, वो मध्य प्रदेश में भी लिस्ट है,
तो मेरे हिसाब से मुझे लगता है कि राजनीति ना करे, शब्द जो भी पार्लियामेंट के अंदर सिर्फ ऑपोजिशन नहीं बैठते, ट्रेजरी बेंच दोनों बैठते हैं, सारा के लिए
ठीक है। रा, रा, रागिनी नायक, रागिनी नायक इसका इसका जवाब आप आप दे दें। PKD Nambiar का महाराष्ट्र का जब संकट चल रहा था तो उसमें एक नेता के बयान को लेकर के वहां पर भी एक शब्द इजाद हुआ, वो था बयानवीर, जिसका संदर्भ वही है, बस ये जुमलाजीवी का पर्यायवाची है। PKD Nambiar, आपका जवाब।
मैंने जैसे कहा ना, शब्द मैं खुद हैरान हूं कि इतनी बड़ी लिस्ट की जरूरत नहीं है। मुझे लगता है कि ये पार्लियामेंट के अंदर या मल्टी पार्टी डेमोक्रेसी है, वो लोग स्पीकर या वाइस चेयरमैन से बात करके सॉल्व कर सकते हैं या ठीक कर सकते हैं। लेकिन बात यह है कि हर चीज को राजनीतिकरण करना, अगर कोई कांग्रेस का नेता के साथ यही प्रॉब्लम है आज की डेट में, हर चीज में लॉयन के मुंह में कितनी दांत है, दांत का साइज छोटा है बड़ा है, अरे देश के अंदर और भी बहुत बड़े बड़े इश्यूज है, उसके बारे में चर्चा करो, बात करो, ना, ना कि सिर्फ दांत गिनने से और वर्ड के अंदर जो इधर उधर का ढूंढने से कुछ
अच्छा, शेर के दांत ले आए आप।
एक छोटा सा रिबटल दांत पे नहीं।
नहीं होगा। ऑपोजिशन का काम करो, ऑपोजिशन का काम करो। एंड I think इस देश के अंदर एक बहुत बड़े जरूरत है एक अच्छी ऑपोजिशन का, पार्टी को मजबूत करो। रागिनी जी, ये बातें बिल्कुल अच्छा है। आप अभी भी सीएम मुख्यमंत्री नहीं है अभी मोदी जी, मोदी जी तो प्रधानमंत्री बनकर भी आठ साढ़े आठ साल हो गया। उधर आप सीधा वापस आइए, देश के अंदर एक बहुत ही अच्छे आपके जैसे नेताओं की जरूरत है ऑपोजिशन में।
अच्छा चलिए, ए ए जल चर्चा हो, संसद में चर्चा हो तो ज्यादा बेहतर।
बट बात सिर्फ अनएम्प्लॉयमेंट, एक एक बात कर।
आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद हमारे साथ जुड़ने के लिए।